संबित पात्रा अपनी बात पूरी नहीं कर पाए थे। सवाल बात हो रही थी कंसेंसस उम्मीदवार की राष्ट्रपति पद के लिए ये नहीं हो पाया, इसके लिए वो विपक्ष को जिम्मेदार ठहराए हैं। सवाल ये था कि उपराष्ट्रपति पद का जब चुनाव हो तब क्या ये सूरत बन सकती है जब विपक्ष अपना उम्मीदवार गोपाल कृष्ण गांधी की सूरत में उतार चुका है, उसका ऐलान कर चुका है। संबित,
देखिए सौरभ जी, मैंने कहा था कि जहाँ तक उपराष्ट्रपति के सर्वसम्मति का विषय है, इस विषय पर अभी पार्टी ने किसी प्रकार का कोई भी मंतव्य रखा नहीं है। जब पार्टी के शीर्षस्थ बॉडी अर्थात पार्लियामेंट्री बोर्ड की बैठक होगी, उसमें जो भी निर्णय होगा वो आपके सामने भी आएगा और तदुपरांत ही हम उस पर कुछ कहने लायक रहेंगे। प्रवक्ता उससे पहले कुछ कह नहीं सकते हैं। नंबर एक, जहाँ तक राष्ट्रपति पद के चुनाव और candidate के लिए सर्वसम्मति बनने का सवाल था, आप देखिए पहला candidate वो हमने घोषित किया था, तो the ball lied in the court of Congress. ये Congress के हाथ में विषय था कि वो चाहते तो आराम से सर्वसम्मति दे सकते थे।
नहीं संबित, वो कह रहे हैं कि आपने तो घोषित कर दिया ना, आपने उनसे पूछा तो नहीं, आपने उनसे मशवरा कहां किया, आपने तो घोषित कर दिया।
नहीं तो ना देखिए, तो उस आप याद करिए उस समय Congress पार्टी कह रही थी वो गोपाल कृष्ण गांधी को ही अपने candidate के रूप में घोषित करेगी, यह भी एक मत Congress के यहां से आ रहा था। मगर दूसरा विषय है, अगर हमने घोषित किया तो आप सपोर्ट करते, आप उसको सपोर्ट करते। और मैंने यह भी उदाहरण दिया, 2002 हो चाहे 2012 हो, ये कंसेंसस Congress ने भी कभी नहीं बनाया था। मगर इसमें एक बड़ी बात जो मैं ऐड करना चाहता हूं, आप देखिए Congress ने जिस प्रकार से आदरणीय Meira Kumar जी को एक आफ्टर थॉट के रूप में घोषित किया, देखिए मैं हूं या नदीम भाई हैं, हम दोनों राजनीतिक कार्यकर्ता हैं। हाँ, इसमें कोई दो मत नहीं है कि राष्ट्रपति का चुनाव और महामहिम राष्ट्रपति वो राजनीति से ऊपर और राजनीतिक दल से ऊपर होते हैं, मगर चूँकि हम राजनीतिक दल के प्रतिनिधि हैं, हम राजनीतिक समीक्षा भी करेंगे।
ठीक है,
मेरा राजनीतिक समीक्षा सिर्फ इतना है कि जो फर्स्ट मूव एडवांटेज होता है कि एक फर्स्ट मूव करें, भारतीय जनता पार्टी और एनडीए ने जिस प्रकार एक दलित candidate अपने फर्स्ट मूव में रखा और उसके देखा देखी आदरणीय Meira Kumar जैसे एक दलित candidate को सेकंड मूव में Congress ने रखा, कहीं ना
ये आरोप ये आरोप Congress पार्टी पर है, बिल्कुल है। नदीम साहब आपसे जवाब लूँगा, तस्वीरें लेकिन आप देखते रहिए, आपको सभी सांसद मंत्री जो हैं जी संबित वो दिख रहे हैं वोट डालने के लिए, जैसे कतार लगा के सभी लोग खड़े हैं वहां पर, तो मतदान जो है पूरे जोरों पर अब शुरू हो चुका है।
कहीं ना कहीं ये पॉलिटिकल डिफीट के रूप में देखा जाता है।
संसद भवन की तस्वीरें आप देख रहे हैं, कमरा नंबर बासठ, वहां ये सब वोटिंग की प्रक्रिया चल रही है। नदीम जावेद जवाब दें, आपने Meira Kumar को आफ्टर थॉट स्वरूप मैदान में उतारा है, आपने देखा दलित उम्मीदवार तो हमने भी दलित उम्मीदवार उतार दिया, जानते हुए कि शायद चुनाव में संख्या बल आपके पास नहीं है।
देखिए, महामहिम राष्ट्रपति के चुनाव में तमाम राजनीतिक दलों के लोग जो Congress पार्टी के साथ शामिल थे, जिसमें Congress के साथ 16 और दल भी शामिल हैं, सर्वसम्मत से Meira Kumar जी का नाम प्रस्तावित किया था और उनके नाम का फैसला सब लोगों ने मिलकर किया है, केवल Congress पार्टी ने नहीं किया है। तो ये एक पार्टी की या यूपीए की सर्वसम्मत राय है, नंबर एक। नंबर दो, राष्ट्रपति को लेकर पहले भी इस देश में दलित राष्ट्रपति हुए हैं और याद करिए कि उस समय Congress के नेतृत्व की सरकार थी और Congress ने ही दलित candidate पहली बार दिया था और के आर के आर नारायणन जी राष्ट्रपति हुए थे। इसलिए ये कहना कि दलित के मुकाबले में दलित खड़ा कर दिया कांग्रेस पार्टी ने, ये बात ठीक नहीं है। Meira Kumar जी चूंकि लोकसभा की स्पीकर भी रही हैं, एक ऐसे खानदान से उनका ताल्लुक रहा, उनके पिताजी का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इस देश के राजनीतिक आंदोलनों में रहा है, बड़े नेता देश के रहे हैं। Meira Kumar जी की खुद की आइडेंटिटी बहुत बड़ी पॉलिटिकल आइडेंटिटी है और बहुत समझदार व्यक्तित्व है, इंटेलेक्चुअल है। तो इसलिए सबकी राय थी, केवल कांग्रेस पार्टी की राय नहीं थी। उसका सम्मान करते हुए कांग्रेस की तरफ से और सब लोगों को मिलाकर हम लोगों ने प्रत्याशी देने का काम किया।
ठीक।
एक बात जरूर मैं कहना चाहता हूं, आपने कहा कि हमारे पास वोट कम है, ये बात ठीक है कि हमारे पास वोट कम हो सकता है, लेकिन जहां तक वैचारिक लड़ाई की बात है, केवल लोकतंत्र के अंदर वोट की ही बात नहीं होती है, बात अवाम के बीच में, जनता के बीच में अपनी बात को, अपने विचार को, अपने कार्यक्रम को, अपने सोच को, अपने नजरिए को पहुंचाने की भी होती है।
ठीक है, आपको राजनीतिक लड़ाई लड़नी है और आपको आपको उसके लिए मैदान में उतरना पड़ेगा, इसमें इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं है और हो भी नहीं सकती।
तो कहीं ना कहीं वैचारिक आधार पर जो हमारी लड़ाई है।
प्रदीप सिंह जी, लेकिन राष्ट्रपति का ओहदा, राष्ट्रपति की पदवी, देश के पहले प्रथम नागरिक हैं, वो राजनीति से ऊपर होनी चाहिए। लेकिन ये बात ठीक है कि ये बात बार बार हुई कि क्या कोई ए पॉलिटिकल आदमी जिसका राजनीति से संबंध ना हो वो राष्ट्रपति बनाया जाए, नहीं बनाया जाए, ये आवाज़ें ये निकली कि नहीं पॉलिटिकल आदमी होना चाहिए जो राष्ट्रपति बने। तस्वीरों में आपको योगी आदित्यनाथ नजर आ रहे होंगे, यूपी विधानसभा में वो वोट करने के लिए पहुंचे हुए हैं। अभी फिलहाल उन्होंने सांसद पद से इस्तीफा नहीं दिया गोरखपुर के, इसलिए वो वोट जो कर रहे हैं वो सांसद की हैसियत से कर रहे हैं, यानी कि उनके जो वोट का वजन है, जितने मत उसमें छिपे हुए हैं, वो एक सांसद के तौर पर मिलेंगे रामनाथ कोविंद को। यूपी विधानसभा में वोट करने के लिए जाते हुए योगी आदित्यनाथ जी। लेकिन क्या इस, इस, इस बार जो भी नाम आए हैं उसमें राजनीति नहीं देखी किसी ने? किसी ने नहीं देखा कि वो आ, किस तबके के व्यक्ति को राष्ट्रपति पद के लिए उम्मीदवार बना रहे हैं? पॉलिटिक्स तो सबने करी इसमें।
नहीं, देखिए, ये मानना कि राजनीतिक दल या राजनीतिक नेता राजनीति से हटकर बात करेंगे, ये थोड़ा अपेक्षा उनसे ज़्यादा है। एक बात। दूसरी बात यह है कि देखिए, कंसेंसस की बात जब भी आप करते हैं उस स्थिति में आती है जब कोई एक पक्ष की एकदम डिसाइसिव एज ना हो। अगर सत्तारूढ़ दल को लगता है कि हम अपना candidate जिता पाएंगे, ये निश्चित नहीं है, तब कंसेंसस की बात होती है, जो डॉक्टर कलाम के मामले में हुआ।
नहीं है।
उस समय जो एनडी एनडीए का समर्थक वर्ग था वो पूरी तरह से आश्वस्त नहीं था कि वो जिता सकता है, तो कंसेंसस की बात हुई। लेकिन उसके बाद से आप देखिए कभी कंसेंसस नहीं हुआ। अनकंटेस्टेड कहिए तो चुनाव 77 में नीलम संजीव रेड्डी का हुआ, जब कांग्रेस पार्टी ने जो मुख्य विपक्षी दल थी उसने कोई उम्मीदवार खड़ा नहीं किया था। बाकी राजनीति तो आप कहिए जितनी राजनीति पहले राष्ट्रपति के चुनाव में हुई है शायद किसी राष्ट्रपति के चुनाव में नहीं हुई है, और उसमें बड़े-बड़े दिग्गज थे।
हम्म।
आज के लोगों को आप कह सकते हैं कि ये बहुत छोटे हैं, उन, उनकी तुलना में अगर आप उनका कद देखिए आज के राजनेताओं का तो बहुत छोटा लगेगा, लेकिन उस समय तो बहुत बड़े-बड़े लोग थे। नेहरू, पटेल, राजेंद्र प्रसाद, राजा जी तो तमाम लोग थे।
जी, लेकिन तब भी राजनीति हुई।
उसमें खूब हुई, यहाँ तक हुई कि नेहरू जी को झूठ का सहारा लेना पड़ा। उन्होंने फोन किया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कि मेरी और सरदार की बात हो गई है, हम लोग राजा जी के नाम पर सहमत हैं। उसके बाद राजेंद्र प्रसाद ने फोन किया पटेल को, पटेल ने कहा कि नहीं ऐसी कोई बात नहीं है।
ठीक ठीक।
उसके बाद नेहरू जी ने चिट्ठी लिखी और माफी मांगी कि मैंने गलत जानकारी दी थी।
या, यानी यानी ये अपेक्षा, यानी ये जो हम बार बार कंसेंसस की बात कर रहे हैं, दरअसल ये उलाहना हमें राजनीतिक दलों को नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि हमारे देश में राष्ट्रपति के चुनाव जो है सर्वसम्मति से ही होते आए हैं। ज़्यादातर चुनाव में, बल्कि ऐसे अपवादी चुनाव रहे हैं जिन पर कि कंसेंसस बनकर के उम्मीदवार राष्ट्रपति आगे जाकर के बनाओ।